नमस्कार दोस्तों स्वारात आप सभी का लेंस फायर पे आज हम लोग आई पीजी लेक्चर सीरीज का लेक्चर नमबर 6 कवर करने वाले हैं मेरे भाई अगर चैप्टर नमबर 1 यानि की सेक्शन नमबर 125 नहीं पढ़ा है तो जल्ती से IPC की पे लिस पर जाओ और वो सब देख कर आओ ठीक है आज हम लोग भाई एक बहुत इंपोर्टेट वीडियो कवर करने हैं मेरा मानना है कि जब हम लोग IPC पढ़ रहे होते हैं तो सेक्शन नमबर 34 और सेक्शन नमबर 149 के बीच में जो common intention versus common object का जो एक खदरनाक से confusion है वो सब को बहुत परेशान करता है सच बताओं तो मुझे लगता है कि इसका exact solution यूट्यूब पे दिया ही नहीं है आज हम लोग कोशिश करेंगे मैं कोशिश करूँगा कि तुम्हारी इस confusion को हमेशा के लिए दूर कर दूँ और तुम्हें इस वीडियो के बाल common intention versus common object को ढूणने के लिए कहीं और ना जाना पड़े देखो इस पूरे चीज को हम लोग दो पार्ट से कवर करेंगे पहले हम लोग common intention को समझ लेंगे यानि कि section no.34 पर समझ लेंगे फिर हम लोग 149 पर जाएंगे common object को समझ लेंगे फिर इन दोना के बीच में distinction रो करेंगे ताकि हम लोगों के मन में confusion तो कोई गुंजाईश रही ना जाए ठीक है structure समझ में आ रहा है तो शुरू करें अच्छा भाई अब common intention पर पहुंचने से पहले उसमें हम लोगों को section no.34 से पहले section no.32 और 33 को जानना important है तो अगर हम अपने तरीकें से चलें तो पहले लगाएंगे bear act की reading फिर उसको section को तोड़ेंगे मरोडेंगे IPC के case loss समझेंगे और फिर section को भुठा के side में रख देंगे तो भाई bear act उठा लो और reading लगा लो तो session no.32 क्या कहता है words referring to act includes illegal omissions ठीक है ठीक है तोड़ूंगा रोको in every part of this code except where a contrary intention appears from the context words which refer to act then extend also to illegal omissions देखो मेरे भाई चलो तोड़ते हैं देखो वैसे हम लोग अगर बात करें तो act से हम लोग क्या समझते है एक्ट से असर में देखो यह कुरा section act को define करने कुछ कर रहा है जब हम लोग IPC की बात करते हैं उसमें तो क्या कहना चाहरा है कि देखो normally common language में बात करें तो act क्या है चलना फिरना बोलना लिखना पढ़ना यूट्यूब की वीडियो देखना सब कोछ एक तल्याप के act है लेकि जब लोग क्रायंट की बात करते हैं तो illegal acts और illegal omissions जानी कि जो चीज़ें करने चाहिए और वो आप नहीं कर रहे हो उसको भी हम लोग इसके पूरे जब दालते हैं ठीक इसके अंदर कि इसका scope wide किया गया है act शद का scope wide किया गया है और इसके अंदर illegal omissions को डाला गया है समझ रहे हो अच्छा तुम समझना और detail बताता हूँ माल लो माल लो तुमारी duty है कोई documents को produce करना to produce documents और तुम वो नहीं फुल्फिल करते हूँ तो तुम section number 125 के अंदर लाइबर होगी समझ रहे हो यह सब यह नहीं है कि तुमने can't किया तुमने कुछ नहीं किया जो कि तुमने करना था उसके लिए तुम सदर मिल रही है बात तुमने नहीं आ रही है similarly similarly अगर कोई lawyer को किसी current से किसी भी obligation के through तुमने अगर यह तुम्हारे उपर भार है कि तुम एक public servant की मदब करो और तुम नहीं करते हो तो तुम section number 187 के अंदर libel होगे यहां पर भी तुम्हारा कुछ करना नहीं बलकि तुम्हारा कुछ ना करना तुम्हें लाइबल कर रहा है बास समय में आ रही है illegal omissions कैसे मतलब हमको लाइबल करते हैं यह समय में आ रहा है ठीक है तो इसका ही बड़ा प्यारा सा केस लोग हाँ वैसे तो प्यारा नहीं बहुत ग्रूसम इसमें चीज करी गई है लेकिन इसको हम भी सब्सक्राश करने कोश्च करते हैं ठीक है Om Pratash vs State of Punjab 1782 भाई मेरे देखो क्या किया गया यह चीज अंग्रेजी में यहां लिखी हुई है तो आपे लिखी हुई है अपने IPC में ठीक है यह कि मैं तुम्हें अपने तरीकी समझाता हूं कि बाई दो मैं तुम्हें अपने तरीकी से बताता हूं दो लोग कौन? Husband और वाइफ अब इनके पीच में सम्मन थे कटे ठीक तो husband ने क्या किया बंदी को चार दिवारी के अंदर कर जाए confine और बड़े systematic तरीके से पांच-पांच-शेशे दिंगेट gap में इसको बहुत limited खाना देने लगा ठीक है? बहुत limited खाना इतना कि सिर्फ यह survive कर सके ना बाहर जाने दे रहा है ना किसी से बात करने दर रहा है कुछ नहीं बस उतना खाना दे रहा है इसकी हालत बड़ी खराब हो चुकी ठीक है? अब कुछ दिन बाद जब यह बहुत खराब हालत में है उस time जाने कैसे इसको घर से भागने का रास्ता मिल गया ठीक है? यह भाग के पहुची होस्पिटल होस्पिटल में जिस डॉक्टर ने इसको देखा उसकी पुरी कहानी सुनी उसके बाद तुरंती इसने रिपोट किया और यहां पे पता है क्या हुआ? तुम पुछ रहे होगी कि इससर क्यों बता रहे हो मैं बताता हूँ देखो यहां पे attempt to murder declare हुआ क्यों? not because of a particular act but because of a particular omission ठीक है? यहां पे husband की duty थी कि अपनी बीवी का ध्यान रखे उसको खाना की न टाइम पे दे लेकिन उसने वो नहीं किया इसकी वज़े से उसको libel किया गया आ रहा है? आ रहा है? ठीक है for starving her wife attempt to murder omission of duty ठीक है production यह हो गया हो गया हो गया अपन अब आते हैं कहा? section no.33 section no.33 की बात करें बहुत कुछ नहीं बहुत simple section है मतलब कुछ नहीं बात कर रहा है एक बाद रीट करें ठीक है? act or omission कुछ define कर रहा है क्या? the word act also denotes a series of acts and the word omission denotes a series of omissions कुछ नहीं मैंने तुम्हें लगाए कित्ते? 10 तमाचे तो मेरा हर तमाचा अलग-अलग act की तरह कांद नहीं होगा दसों तमाचे लगाने का पूरा जो कांड रहना उसको हम लोग एक act करेंगे ठीक? बस इस section में इतना ही दिया हुआ है अब चोंकि तुम लोगों ने ये को समझ लिए है तो चलो section number 34 की बात करते हैं जो कि आज का हमारा main topic है ठीक है? चलो हाँ तो अगर section number 34 की बात करें तो basically इस वारे section में हम लोगों को common intention को deep में समझना है ठीक है? तो जैसे कि अपना परियुका है सबसे पहले हम लोग section को read कर लेते हैं ठीक है? वे रट? ठीक है बई चलो निकाल लो section number 34 Acts done by several person in furtherance of common intention ठीक है? सुर लिया? आगे पढ़ते हैं When a criminal act is done by several persons in furtherance of a common intention of all, each of such person is liable for that act in the same manner as it were done by him alone अंग्रेजी, side करते हैं बात को तोड़ने की कोशिश करते हैं ठीक है? देखो यार इसके अंदर में भाशा पे जाएं तो तीन में इंक्रीडियेंट हैं क्या? पहला है act by several person act में तो act क्या होता है? किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अब ठीक है? in furtherance of उसी के संधर्ब में उसी में आगे बढ़ते हुए मतलब कोई act करते हुए ठीक है? in furtherance of क्या? common intention आज का खिलाडी ठीक है? common intention acts done by several persons in furtherance of common intention यानी कि अगर कुछ लोग मिलके किसी एक कांड को करने का decide करते हैं ठीक? अब उसको करते दौरान अगर जो जो consequences results होंगे भले उसको हर particular person नहीं किया हो लेकिन liability सब के ऊपर आएगी रखो समझाता हूँ समझाता हूँ धीमे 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 अच्छा हम लोगों ने ingredients समझ दिये मतला मीर भाशा को तोड लिया ठीक है? अब यहाँ पर अगर बात आई है common intention की तो भाई सबसे पहले मैं चाहँगा section को और deep में समझने से पहले हम लोग common intention को deep में समझ देते ठीक है? चलो common intention पर आजाओ समझो क्या है? देखो it simply means prior concern यानि कि prior meeting of mind किसी भी काईट को करने से पहले सबका एक तरह से consent होना कि हाँ भाई यह करना है यह चीज common intention में आती है ठीक है? अब जब भाई सब लोग सोचते हैं ऐसा कुछ करने का तो participation की बात आती है देखो participation होता है एक membership होता है हम लोगों को इन दो parts अपनी दो वीडियोस है उसमें section 149 और section 34 को कबर करना है न तो membership की बात आएगी 149 में इसमें लोग बात करेंगे देखो यार सारी दिस्टिंक्शन है न जब एक और चीज आएगी joint liability आएगी constructive liability आएगी partnership versus membership आएगा यह सब मैं तुमको बता हुआ next part के वीडियो को इसलिए छोड़ा गुरी में पूरे concept को समझने के रहे ठीक है अच्छा ठीक है भाई common intention के अंदर prior consent होनी चाहिए होनी चाहिए सबका participation होना चाहिए होना चाहिए चलो अब मैं तुम्हें कुछ ऐसे points की बारे में बताता हूँ जो हम लोगों को याद रखने हैं जब लोग बात करें common intention की ठीक है देखो पहले की बात करें तो पहले क्या मानते थे कि अगर physical presence होगा तभी बंदा लाइबल होगा section 34 के साब से ठीक है लेकिन ये चीज अब तुम बताओ अपने मन से आज की तारीक में कोई मतलब रखता है मतलब की आजकल तो हम लोग अपने साथी को बिना physical presence के भी assist कर सकते हैं ठीक है ना तो ये चीज उस समय थी अग नहीं है ठीक है आगे बढ़ते हैं only presence with or without weapon will not make liable देखो कांड हो रहा है ना उसके सामने होना ये केवल आपकी common intention को define नहीं करता है क्या देखो एक सहरविशा का case है तुम लोग पढ़ोगे अपनी बुक देखोगे तो उसमें या सुपर स्टीशन का बड़ा खजब खेलता उसमें ऐसा मतलब बताया गया कि दो बालकों की म्रत्यों करवादी इश्वर के नाम पर मतलब पीर पैजांगरों का कुछ case था और भाई मतलब वो लोग सच में मानते थे कि इससे उनको कुछ फाइदा होने वाला है फाइदा इस ऐसा नहीं कि मतलब कुछ चाहते थे कि मत्यों लेकिन यह चाहते थे बरसेगा इस्टा कुछ सीन था तो मतलब वहां पे जो लोग प्रेजेंट थे जो एक्यूस थे वो लोग डिरेक्ली नहीं प्रेजेंट किये थे अब कॉमन इटेंशन नहीं था उनका कि वो लोग मरवाएं करके समझ रहे हो फिर और लेके वो प्रेजेंट थे वहां पे तो वहीं बात कहीं गई है कि अउनली प्रेजेंस विदाउट मीटिंग ऑफ माइड विदाउट कॉमन इंटेंशन वेलाट क्रिये लाट एक और बात विएपन्स तुम तो गयार देखो जहां पे कांट हुआ उसके आसपास यह चार लोग थे यह हत्यारों के साथ पगड़े गए तो केवल मात्र यह बात विदाउट एन्य एविदेंस विदाउट एक केस था उसके अंदर लाटी लिए दो तीन लोग आसपास भून रहे थे और एक्यूस थे वो रोग अंतब ऐसी बात चली कि इन्होंने ही कांट किया है लेकिन दूरिंग दा कोट प्रसीडिक यह प्रूब नहीं हो सका तो उनका मेर वेपन कहनी करना उनकी लाइबिल्टी को नहीं कर पाया से थीक है थीक है अच्छा दा पॉइंट अफ मेर इंस्टिगेशन देखो किसी को कांट करने के लिए बढ़ावा देना ये कोमन इंटेंशन नहीं है ठीक है? कि तुम मार रहे हु किसी को… ने और मार रुए है नो उनके एक कार मार लो एक कार माल रुऌ आर और मेरने लगे और ये यह common intention नहीं है, pre-arrange plan होना चाहिए, इस word को यहाँ रखना, pre-arrange plan होना चाहिए, इसको और discuss करेंगे, case आएगा भी, मैं भूपिशा वर्से से, ठीक है, अब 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 था, ठीक है, तो mere investigation जो है, वो common intention को नहीं define करती है, ठीक? ठीक भाई, अच्छा, common intention में develop on spot, समझो मेरे बाई, pre-arrange plan होना था, इसको मतलब यह नहीं है, कि मारे लोग कांट करने की site पे जाने से पहले घर पे एक meeting बाकाइदा जो है, लगा के table, खुरसी लगा के meeting होना जरूरी है, कि हाँ चलो अब यह करेंगे, ना, देखो, on spot, जो कांट जहां कांट हो रहा है, उस पे भी, अगर सब लोग agree कर जाते हैं कि हाँ, चलो यह और पर जाते हैं, या फिर कोई नहीं रोकता है उनमें से, तो वो चीज भी common intention के अंडर आ जाती है, और उसके बाद भी जो crimes commit होंगे, वो सब उसमें लोग section 34 के अंदर लाइबर होंगे, ठीक है, ठीक है, अब भाई आ गया, कहानी सुनने गटाएं, क्या आ गया, कहानी सुनने गटाएं, मतलब कि, दो important case laws समझने हैं, section 34 का question कहीं भी आए दुनिया में, इन दौनों को भाई दे आना, कोई नम्म नहीं गट पर आगा, ठीक है, चलो, समझते हैं, पहला case है, बरेंद कुमार घोष वर्सिस किं एंपरर, 1925, इसको भाई, पोस्ट मास्टर केस भी कहते हैं, ठीक है, अब कहानी को सुनना बड़े प्यार से, क्या था, कि कुछ लोगों ने डिसाइड किया, मालों चार लोग थे, A, B, C, D हैंने डिसाइड किया, कि भाई, चलो, पोस्ट ओफिस से, ये पैसा इसा लूट क चलों गए, इसने कहा, ए, तुम जो है न, गेट के बाहर खड़े रहे न, तुम देखते रहे न, कि कोई बाहर से आये, तो हमनों को खबर कर देना, और अंदर जब गए, तो बात हुए कि, B, तुम देख लेना, कि जो है, जो आसपास कोस्ट ओफिस में लोग हैं, ये ओर दो लोग को काम क्या था? कि मनी को मादना, टीक है है, अब मालूं सी है, यहाँ पे एक कोस्ट मासटर साभ बैढ़ी थे, सब कोस्ट मासटर साभ बैढ़ी थे, उसके पास ये गया, इसमें का भाई, पैसे निकाल, थीक, तो उसमें कुछ नहीं किया, उनीचे देखता र अब बिना पैसे लिए ये लोग गए भाग ठीक अब नेक्स पॉइंट यहां पे जब ये लोग भागने लगे तो जो गेट पे था ना बरेंदर कुमार घोश ये पकड़ा गया ठीक है ये साथ बड़ी चोड में है बड़ा खुश कि मैंना तो कुछ किया हिने मैं तो बस गे इसको लेकिन जब कोड में केस चला तो इसको सेक्शन नंबर 302 मर्डर के लिए लाइबल किया अब तुम सोचो के क्यों इसमें तो कुछ नहीं किया था हाँ बैर कुछ नहीं किया था अब रोगो Acts done by several persons in furtherance of common intention अच्छा तुम मुझे बात बताओ चार लोग गयते लूटने बंदू क्यों लेके गयते यही तो सोच के लिए करें वह शायर जबवत पढ़ जाए शायर किसी कुछ नहीं कुछ ऐसी हटकतरी तो मारना पढ़ जाए है ना सोच तो थी थी ना तो कोड ने कहा कि तुमारी common intention थी इस कांड के पीछे इसलिए तुम्हें section 302 with 34 charge किया जागा तुम कहो कि यह क्या लेकर रहे हो सर में देखो ऐसा है एक पाथ point में आपर समय जाकी बात है जो भी section 34 है यह अपने आपने कोई अपराद नहीं है समझ रहे हो यह अपने आपने कोई offense नहीं है इसको माखेले नहीं है कि section 34 के हिसाब से कोई समसा मिल नहीं है section 34 is always read with some offense मतलब कि कोई और कांट किया उसमें बाकी लोगों को खीचने के लिए उनकी liability को desire करने के लिए section 34 use किया जाता है समझ रहे है section 34 itself creates no offense समझ रहे है ठीक है ठीक है ठीक है तो यहां पे इसको guilty hand किया गया बरेंत कुमार भूश को guilty hand किया एक केस लोग एक कानी समझ में आई एक और बढ़िया कान सुनाता हूँ ठीक है देखो एक बढ़िया केस आता है महभूब शाह वर्सिस एंपरर का हम उनिस सो पितालिस का केस है कानी सुनना बहुत ध्यान से देखो नाम इसमें है मैं कुछ बोलूँगा कुछ भूल जाओ में बाद तुम्हें आतरा दूँगा ते वो अल्लाद करके का अदमी था ठीक है अल्लाद यह इसका दोस्त था हमिदुल्ला दोस्त था ठीक यह कौ माम बोट पे शायद इंडस रिएवर थी रिएवर कोई मिदी चयक कर ले ना गए क्या करने यह करने दोटकर देल करने रीड्स इंद kया होता है में मेरे वह किनारे वाया होती है वो म्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट में उसका और भी कमिर्शन होता हुए ना तो वो कलेक्ट करने गए अब अब तुम समझने कुछ है ना देखो जहां ये गए कलेक्ट करने वो लैंड था महभूब शाह का मुहम्मद शाह का याद करते हैं ना नाम भी तो मुहम्मद शाहन इसको इनको रोका कि मत करो कलेक्ट नहीं ले जाओ वहां से हैं ओके ये जो था ना वाली शाह ये पता कौन था ये था अपने मुहम्मद शाह का बेटा यानि कि जिसका लेंड था ठीक आई बास समझने है ये जो था महभूब शाह ये कौन था ये था वाली शाह का दोस्त क्याद करो अल्लादार हमिदुल्ला कलेकरने आए मुहम्मद शाह का क्या लैंड वाली शाह उसका बेटा महभूब शाह उसका दोस्त अब एक बंदा और है कासिम शाह कासिम शाह ठीक है ये कौन है कासिम शाह पता है कासिम शाह है मुहमद शाह का नेफ्यू जिसका लैंड था उसका नेफ्यू तो जब ये गए अल्लादार हमिदुल्ला कलेक्ट करने मुहमद शाह ने चला के रोका जैसे भी रोका नहीं रोके तो कासिम शाह चोड में आया कि कैसे रिजाओगे इसने जो है ना लड़ना शुरू कर दिया उन लोगों से ठाका कर दिया अल्ला का लोगो इस लोगों ने क्या दिया बोट होती है वही बोट बोट में चल्पू होता है बहुत नंभा होता है ठीक है उससे इसको कासिम शाह को धक्का देना और शाहर मतलब इसको मारना हीट करना शुरू करती है ठीक है इसने चलाया हेल्प के लिए ठीक अब सीन पे सीन समझ में आ रहा है उस सीन पे कौन आ गया वाली शाह और महबूब शाह अपियर हो गए सड़नी विद गंस ठीक है इन्हों एकार छोड़ दो अगया तो ठीक है चोड़ने लगे अब जब है अल्ला दाद और हमितुल्ला भागे बंदूग देखे तो इन्हों ने कर दिया शूट ठीक शूट किया तो अल्ला दाद की म्रत्यों हो गई वाली शाह की गोली से कोई बात नहीं ठीक हमितुल्ला को छोटी सी चोट आई महबूब शाह की गोल हमितुल्ला में केस फाइल किया और कहा कि महबूब शाह भी यह तुछी के चारेल होई गया माझटर क लिए कोई बात ने कोई ने महबूब शाह को भी अंडर सेशन धर्टी-फौर मड़र के चार्च करो तो पहले तो अट्रम्डर फिर हाइकोड में गया तो मडरर के चार् तो इनका कोई पहले से प्लैन तो नहीं था, कि यह लोग को अदे जल इसको इसो मारेंगे करके इन दोनों को, है न, इनका मुझर करेंगी करके, इन दोनों पहले सीव सोचा तो सोचा तूर मेरे भाई कि जब कोई पिरी अरेंट प्लैन नहीं था तो कॉमन इंटेंशन कहां से आई नहीं आई So that's why it was declared कि ये section 304 के अंदर चार्ज नहीं किया जाएगा Feel आ रहा है? आ रहा है न? चलो common intention को हम लोग उने तोड़ के, मोड़ के, मरोड़ के सब कुछ समझ लिया चलो अब हम लोग पता है section 34 के object को समझते हैं कि इसको क्यों लाएगा है जब भाई देखो हम लोग बात करते हैं कि कोई ऐसा कोई kind है कई सारे लोगों ने जब मिलके किया तो हर किसी ने क्या exactly commit किया कि decide करना बढ़ा मुश्क्रिक होता है जैसे कि मैंने कहा कि चल भाई मैं तिवारी जी शुकला जी और लेलिया अगरवाल साथ को हमने कहा कि चलो दुबए जी को मार के आते हैं ठीक ठीक जब हम लोग मार रहे गए तो अगरवाल साथ ने तो एक पीछे से पंच मार पाया और मा लेजिए शुकला जी ने आगे से मार दिया चको और तेवारी जी कुछ करी नी पाया हुती थे तब तक ये लोग मार पाय थे और शुकला जी के चको से ही उसकी हो गई टैथ समझ में आ रहा है सी नहीं अब कोई कहते वारी ये बोले बैठके किसा हमने तो कुछ की है इने लेकिन भाई आप भी तो मारने गई थे है ना इस वज़े से ऐसे बहुत सारे क्रिमिनल्स होते जो एसकेप कर जाते ठीक है इस वज़े से सेक्शन 34 की एहमियत हुई ठीक है अब और के बताता हूँ इसी में देखो भले ही लोगों ने खुद कांड ना किया हो लेकिन उनका मेर पार्टिसिपेशन और मेर प्रिजेंस कांड करने वाले को कॉन्विडेंस प्रोइड करेगा प्रोटेक्शन प्रोइड करेगा सपोर्ट प्रोइड करेगा थीक है तो उसको भी लाइबल किया जाएगा अच्छा प्रिसिपल क्या है What is the principle of this section 34 Section 34 incorporates the principle of joint liability Joint liability दो चीज़ें होती है Joint और Constructive Constructive हम लोग पढ़ेगे Section No.134 में Joint होता है कि जब कोई कांड तो पूरी हम लोग ने तीर से राम कता जो समझी उसमें लोग यही डिसकास कर रहे हैं तो उन्हों को सब्सक्राइब लागा है जोइंट लाइविटी को समझाते होगे कि रैग वर्सिस क्रूज का केस है रैग वर्सिस क्रूज 1830 का कीस है इसके फैक्ट थमले चोटी और खानी सोली लुफ तीक है इन्होंने मालपूर्प के जैसे भी हिट किया और इनको भागा दिया अब भले ही किसी एक ने हिट किया हो किसी एक ने कांड किया हो BZD में से लेकिन वो तीनों लाइविल होंगे ये एक चोटा सा केस था चोटे से क्रूज थे और जो कि जोईंट लाइविलेटी को को समझाते हैं अबत्टी pepper लग लिया हम लुगों ने के इंग्रीडेंट GG नि तोज हर लिया अम लोगों इन प्रिंसिपल समझ लिया कॉमन इंटेंशन के और से बार इसकी के啊 आप लोग उसको डाल सकते हैं और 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 मेन बात याद करें प्रियांज प्लैंड होना चाहिए यह सब चीज़े थी में डेलाव अंदर इसपॉर्ट हो सकता है विदीका प्रसंट वाली बात थी है तो यह सब चीज़े हम लोग डिसकस करें तो अलोग ने सेक्शन नमबर 32 द इनके डिफ्रेंसिस देखेंगे और जो में डिफ्रेंसिस जन्रेट होते हैं जैसे कि जाइंट लाइविल्टी वगईरा के और गल्षेल लाइविल्टी इन सब चीज़ों के वह सारी हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे तो भाई मेरे अगर वीडियो पसंद आयो ना तो घंटा इस वाद पक्कत धवागे दाना इतनी इंफामेटी वीडियो तुमको और कहीं नहीं मिलने वाले ठीक है तो सब्सक्राइब करो और हाँ मज़े करो